Own YouTube channel Job detector. Friends, हमारा फिज़िक्स में light chepter स्टार्ट हुआ है, ठीक है। light chepter के अंदर एक सब टॉपिक आता है Mirror। तो आज हम लोग क्या पढ़ेंगे हमारे टॉपिक को, Mirror टॉपिक को। तो दोस्तों Mirror होता क्या है, ऑब्जेक्ट्स कितने टाइप्स के होते हैं दोस्तों? ऑब्जेक्ट्स, ऑब्जेक्ट तीन तरह के होते हैं ना, opaque object, transparent object and translucent object, ठीक है। रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट हम लोगों ने कर लिया था। रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के बाद अब हम जा रहे हैं हमारे टॉपिक Mirror पे। Mirror क्या है दोस्तों? Mirror is an object. Object तो मैंने बताया था ना, ऑब्जेक्ट क्या है? Anything that has mass and occupy some space. हर वो चीज़ जिसका कुछ मास हो और कुछ स्पेस ऑक्यूपाई करे वो हमारा क्या कहलाता है? ऑब्जेक्ट। तो Mirror क्या है? Mirror भी एक तरह का ऑब्जेक्ट है जो लाइट को रिफ्लेक्ट करता है। इस तरह रिफ्लेक्ट करेगा कि हमारा जो भी इमेज रहेगा हम उसमें देख पाते हैं। भले वो जो भी फ़ोटो बन रहा होगा वो रियल बने, वर्चुअल बने, इरेक्ट बने, इन्वर्टेड बने, छोटा बड़े बना बड़ा हो, ठीक है, बट हम उसमें देख पाते हैं ना अपना इमेज को, तो उसे हम क्या कहते हैं? Mirror कहते हैं। कोई कन्फ्यूजन है? देखिए यहाँ पे क्या लिखा, A mirror is an object that reflects lights in such a way that you can see your image in it. Mirror एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसमें लाइट रिफ्लेक्ट करता है और हम हमारे फ़ोटो को देख पाते हैं। वो फ़ोटो कैसा हो सकता है? या तो रियल हो सकता है या काल्पनिक वर्चुअल हो सकता है। इरेक्ट भी हो सकता है, इन्वर्टेड भी हो सकता है। इरेक्ट मतलब सीधा होता है, इन्वर्टेड मतलब उल्टा होता है फ्रेंड्स। डिमिनिश्ड और एनलार्ज, डिमिनिश्ड छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है, ठीक है। तो इसे हम क्या कहते हैं? Mirror कहते हैं। Mirror कितने टाइप्स के होते हैं? Mirror टू टाइप्स के होते हैं। हमारे घर में जो होते हैं ना प्लेन मिरर्स, तो बेसिकली Mirror टू टाइप्स के होते हैं, that is plane mirror and spherical mirror. Plane mirror का कॉमन यूज़ कहाँ है दोस्तों? प्लेन Mirror का कॉमन यूज़ हमारे हाउस पे जो Mirror रहता है, हमारे हाउस पे जो होम पे जो Mirror यूज होता है वो कौन सा Mirror है दोस्तों? प्लेन Mirror है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं स्पेरिकल Mirror क्या होता है। अच्छा चलिए पहले और डीप में देख लेते हैं हमारा प्लेन Mirror को। Plane mirror is a mirror with a flat reflecting surface. उसका सरफेस कैसा रहता है? फ्लैट रहता है, जहाँ से रिफ्लेक्ट करता है ना लाइट, वो हमारा फ्लैट रिफ्लेक्टिंग सरफेस रहता है। We use the plane mirror as a looking glass. हम इसको प्लेन Mirror को लुकिंग ग्लास की तरह यूज़ करते हैं। Plane mirror are the only types of mirror for which a real object always produces an image that is virtual, erect and the same size of an object. देखिए दोस्तों, जब भी हम हमारे घर में अपना फ़ोटो देखते हैं तो ऐसा तो नहीं होता है कि हम छोटे दिखते हैं बड़े दिखते हैं, सेम साइज़ के दिखते हैं ना, जो साइज़ हमारा रहता है वही साइज़ के दिखते हैं, ठीक है। इरेक्ट दिखते हैं, दैट मीन्स सीधा दिखते हैं।
अगर आप सीधा खड़े हैं तो ऐसा तो नहीं कि आपको मुंडी नीचे पैर ऊपर, इस तरह का तो हम नहीं दिखते हैं दोस्तों। कैसा दिखते हैं? इरेक्ट दिखते हैं और वर्चुअल दिखते हैं। लैटरल इन्वर्टेड होता है ना, वर्चुअल, वर्चुअल दिखते हैं, ठीक है। तो कोई कंफ्यूजन है प्लेन Mirror पे? प्लेन Mirror में कोई कंफ्यूजन है दोस्तों? अच्छा देखिए, अगर आपको बोल दिया कि दो प्लेन Mirror, दो प्लेन Mirror इंक्लाइन है एट एन एंगल ऑफ 60 डिग्री, तो कितना नंबर ऑफ इमेजेस बनेगा, ये कैसे निकालिएगा बताइए तो। अगर आपको बोल देता है कि दो प्लेन Mirror जो है इंक्लाइंड है 60 डिग्री के एंगल पे, कितना नंबर ऑफ इमेजेस मिलेगा, ये आप लोग मुझे बताइएगा तो कितना नंबर ऑफ इमेजेस मिलेगा। एंड इफ अगर किसी पर्सन को अपना फुल फोटो देखना है, अगर किसी भी पर्सन को अपना फुल फोटो देखना है तो मिनिमम उस प्लेन Mirror का हाइट कितना रखें कि वो पर्सन अपना फुल Mirror, अ, अ, इमेज देख पाए, ठीक है। दो क्वेश्चन दिए रही हूँ दोस्तों, यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि दो plane Mirror at an angle of 60 degree पे इधर इंक्लाइंड है तो नंबर ऑफ इमेजेस हमारा कितना फॉर्म होगा, ये पहला क्वेश्चन है नंबर ऑफ इमेजेस। दूसरा क्वेश्चन दे रही हूँ, ठीक है, अगर किसी भी पर्सन को अपना फुल इमेज देखना है, फुल इमेज देखना है तो प्लेन Mirror के, अ, मिनिमम हाइट हम प्लेन Mirror का कितना रखें कि वो पर्सन अपना फुल इमेज देख पाए। दोनों क्वेश्चन का आंसर आप लोग comment कीजिएगा फ्रेंड्स, प्ले, प्लेन Mirror से दोनों क्वेश्चन का आंसर आप लोग क-, comment कीजिए। तो चलिए च-, अ, बढ़ते हैं स्फेरिकल Mirror की तरफ। स्फेरिकल Mirror क्या है? A mirror whose polished reflecting surface is a part of a hollow sphere of a glass. Spherical mirror दोस्तों हम किसे बोलते हैं? एक ऐसा Mirror जिसका जो पॉलिश सरफेस होगा ना, पॉलिश जहाँ से रिफ्लेक्ट बैक करता है हमारा लाइट, जो पॉलिश सरफेस होगा वो एक हॉलो ग्लास का पार्ट होगा। हॉलो ग्लास है ये एक हमारा, मान लीजिए, तो हॉलो ग्लास का एक अगर पार्ट होता है, ऐसे हम काट देते हैं तो ये हमारा क्या बन जाएगा, स्फेरिकल Mirror बन जाएगा, ठीक है। काट के अलग कर दिया ना, तो ये जो भी मेरा ये बन रहा है रिफ्लेक्टिंग सरफेस, ये हॉलो स्फीयर का ही पार्ट है ना दोस्तों, तो इसे हम क्या कहेंगे, स्फेरिकल Mirror कहेंगे, जिसका एक साइड हमारा ओपेक रहता है, मतलब लाइट को पास नहीं होने देता, दूसरा साइड हमारा रिफ्लेक्टिंग सरफेस की तरह काम करता है। स्फेरिकल Mirror क्या है दोस्तों? स्फेरिकल Mirror जिसमें जो पॉलिश रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, जो पॉलिश रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, ये हॉलो स्फीयर का ही पार्ट है। It is known as spherical mirror. ये इसका जो वन साइड है ये क्या है, ओपेक होगा, और दूसरा साइड हमारा क्या होगा, रिफ्लेक्टिंग सरफेस होगा। कोई कंफ्यूजन नहीं यहाँ तक में। इसी नेचर के अकॉर्डिंग हमारा जो स्फेरिकल Mirror था टू टाइप्स का है, concave mirror and convex mirror, concave mirror and convex mirror. तो चलिए डीप में देखते हैं हमारा concave mirror and convex mirror.
हमारा रिफ्लेक्टिंग साइड इनवर्ड रहे, रिफ्लेक्टिंग साइड हमारा इनवर्ड रहे, अंदर की तरफ रहे, उसे हम क्या बोलेंगे? कॉनकेव Mirror कहेंगे। क्या बोलेंगे? कॉनकेव Mirror, ठीक है। क्या बोलेंगे दोस्तों? जब भी हमारा रिफ्लेक्टिंग सरफेस अंदर की तरफ रहे उसे हम क्या बोलेंगे? कॉनकेव Mirror। और जब भी बाहर की तरफ रहे उसे हम क्या कहेंगे? Convex Mirror। कोई कंफ्यूजन है इसके दोनों के बेसिक डिफरेंस पे? तो चलिए यहाँ पे देखते हैं क्या लिखा है। A mirror which is a part of a sphere, ये जो Mirror है स्पेयर का ही पार्ट है, हॉलो स्पेयर का पार्ट है, and it is polished from the outward side such that the reflecting surface is inward. इसको बाहर की तरफ से पॉलिश किया गया है दोस्तों, ताकि अंदर की तरफ जो हमारा वो रिफ्लेक्टिंग सरफेस का काम करे। इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं कॉन्वेक्स Mirror, ठीक है। इस Mirror में क्या होता है? Parallel ray of light converge at a point after reflection. Reflection होने के बाद जो भी मेरा पैरेलल रेज ऑफ लाइट था वो एक जगह पे क्या हो जाएँगे? कन्वर्ज हो जाएँगे। ये जो सो कॉनकेव Mirror है इसको हम सोलर एनर्जी से हीट एनर्जी को कन्वर्ट करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। In torches and cars headlights, ये जैसा जो रिफ्लेक्शन हुआ है दोस्तों, मैं आपको रिफ्लेक्शन बताऊँगी कि ये रिफ्लेक्शन हमारा कैसे हुआ है, ठीक है। तो पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे। A concave mirror is used to convert solar energy into heat energy. In torches, the car's highlights to reflect the light the bulb to produce a powerful beam of light. In an astronomical telephone to starts to view stars and planet. देखिए दोस्तों, तो पहले अब हम देख लेते हैं कि हमारे कॉनकेव Mirror में फ़ोटो कैसा बनता है। हमारे कॉनकेव Mirror में फ़ोटो कैसे बनते हैं दोस्तों, देखिए यहाँ पे हमारा क्या है, एक तरफ हमारा रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, दूसरा हमारा पॉलिश किया गया है, ठीक है। तो देखिए ये जो हमारा कॉनकेव Mirror है दोस्तों, ये स्पेयर का ही पार्ट है ना, तो स्पेयर का कुछ सेंटर होगा ना, इस स्पेयर का जो स्पेयर का ये पार्ट होगा उस स्पेयर का कोई सेंटर होगा ना। That imaginary centre of an sphere from which this concave mirror is drawn out, that centre is known as centre of curvature. उसे हम क्या बोलते हैं दोस्तों? सेंटर ऑफ कर्वेचर। वो किससे रिप्रेजेंट किया जाता है? सी से हमारा रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। ये जो हमारा Mirror है दोस्तों कॉनकेव Mirror, इसका भी एक हमारा सेंटर होगा, that centre is known as pole. क्या बोलते हैं हम उसे? पोल। कोई कंफ्यूजन है? उसे हम क्या कहते हैं? पोल। सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के बीच का जो इक्वी डिस्टेंस होगा, इक्वी डिस्टेंस है, वो हमारा क्या कहलाता है? फोकस। और फोकस और पोल से जो डिस्टेंस होगा वो हमारा क्या कहलाएगा? फोकल लेंथ। क्या कहलाएगा दोस्तों? फोकल लेंथ। तो यहाँ पे जो रिफ्लेक्शन वाला चीज़ हुआ है ना, रिफ्लेक्शन जो करके ऐसे ऐसे दिखा रहा है, वो हम कॉनकेव Mirror के सारे छः केस होते हैं, सारे केसेस को डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब आप लोग को ये क्लियर समझ में आएगा कि ये रिफ्लेक्शन हुआ कैसे है, ठीक है।
तो चलिए आगे, कॉन्केव Mirror हमारा यूज़ कहाँ कहाँ किया जाता है? कॉन्केव Mirror हमारा शेविंग ग्लास में यूज़ किया जाता है, कार्स का जो हाईलाइट्स होता है, टॉर्चेस होता है, प्रोजेक्टर, या फिर जो ई एन टी स्पेशलिस्ट हमारे नोज़ ईयर्स के जो डॉक्टर्स रहते हैं वो में हमारा कॉन्केव Mirror यूज़ करते हैं पेशेंट के ऑब्जर्व करने के लिए, ठीक है। अब हम देख लेते हैं हमारा कॉन्वेक्स Mirror। कॉन्वेक्स Mirror क्या है दोस्तों? कॉन्वेक्स Mirror में क्या होगा, रिफ्लेक्टिंग सरफेस हमारा आउटसाइड होगा और अंदर की तरफ हमारा पॉलिश किया जाएगा, ठीक है। हमारा अंदर की तरफ पॉलिश किया जाएगा, रिफ्लेक्टिंग सरफेस हमारा आउटवर्ड्स होगा। उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं कॉन्वेक्स Mirror। कॉन्वेक्स Mirror हम कहाँ कहाँ यूज़ करेंगे बताइए। अच्छा, कॉन्वेक्स Mirror में मेनली हमारा फोटोज़ कैसा आता है दोस्तों? कॉन्वेक्स Mirror में मेनली हमारा फोटोज़ बताइए। कॉन्वेक्स Mirror पे जो इमेज बनता है ये हमेशा सीधा बनता है, ठीक है, इरेक्ट बनता है, वर्चुअल बनता है और डिमिनिश्ड बनता है। डिमिनिश्ड मतलब छोटा बनता है। ये कहाँ कहाँ यूज़ किया जाएगा? जहाँ पे लार्ज एरिया का है, स्ट्रीट लाइट्स में, स्ट्रीट लाइट्स में हम यूज़ करेंगे दोस्तों। कॉन्वेक्स और कॉन्वेक्स आपको, कॉन्केव और कॉन्वेक्स आपको और क्लियर होगा हमारे नेक्स्ट क्लास में, जब हम कॉन्वेक्स और कॉन्केव के छः डिफरेंट जो रेज होते हैं ना, छः डिफरेंट केसेस जिसमें हमारा फोटोज़ बनता है, वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे बेसिक आपको कॉन्वेक्स और कॉन्केव का, अ, डिफरेंसेस दिया हुआ है। कॉन्वेक्स Mirror क्या है दोस्तों? कॉन्वेक्स Mirror में क्या होता है, whose reflecting surface is away from the center of sphere, away center of sphere से अवे रहेगा। कहाँ रहेगा रिफ्लेक्टिंग सरफेस? अवे। उसे हम क्या कहेंगे? कॉन्वेक्स कहेंगे। कॉन्वेक्स को हम डाइवर्जिंग Mirror भी कहते हैं। कॉन्वेक्स को क्या कहते हैं? डाइवर्जिंग। इसका जो फोकस बनेगा दोस्तों, इसका जो फोकस बनेगा इस तरफ बनेगा, तो बिहाइंड द Mirror बन रहा है, इसका फोकस तो समथिंग इस तरफ बनेगा ना, और रिफ्लेक्टिंग सरफेस हमारे ये था तो Mirror के बिहाइंड में बन रहा है, इसका फोकस जो होगा इनवर्ड बनेगा। कॉन्केव को हम कन्वर्जिंग Mirror भी कहते हैं, ठीक है, कॉन्केव को हम कन्वर्जिंग Mirror भी कहते हैं। कॉन्वेक्स में हमारा फोटो कैसा बनता है? कॉन्वेक्स में हमेशा रियर बनता है, इन्वर्टेड बनता है और डिमिनिश्ड। कॉन्केव में हो, क्या होता है दोस्तों? कॉन्केव में पोजीशन पे डिपेंड करता है, पोजीशन जैसा होगा उस अकॉर्डिंग हमारा इमेज फॉर्म होगा। कोई कंफ्यूजन है कॉन्वेक्स एंड कॉन्केव के बेसिक डिफरेंसेस में? तो आज हम लोगों ने क्या क्या डिस्कस किया कि हमारा Mirror क्या होता है। Mirror टू टाइप्स के होते हैं, plane Mirror and spherical Mirror। Plane Mirror में मैंने आप लोगों को दो क्वेश्चन दिया है कि अगर दो प्लेन Mirror इंक्लाइन है 60 डिग्री के एंगल पे, हमारा नंबर ऑफ इमेजेस कितना फॉर्म होगा, ये पहला क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन है, अगर एक पर्सन को अपना फुल इमेज देखना है तो मिनिमम मिनिमम हम प्लेन मिरर का हाइट कितना रखें कि वो उनको अपना फुल फोटो ऑब्जर्व हो जाए। दूसरा है spherical mirror. Spherical mirror two types के होता है, concave and convex. Concave and convex का बेसिक डिफरेंसेस हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है दोस्तों, ठीक है, बेसिक डिफरेंसेस हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट क्लास में जब हम डिटेल में इसका केसेस करेंगे, रिफ्लेक्टिंग केसेस करेंगे कि कैसे ये रिफ्लेक्ट बैक होता है, तब हमें क्लियर होगा कि सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है, रेडियस कर क्या होता है, फोकल लेंथ क्या होता है, पोल क्या होता है। ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए हमारे जितने भी प्रीवियस वीडियोस को आप लोगों ने नहीं देखा है, आप प्लेलिस्ट पर जाके चेक कर लीजिए और देख लीजिए। फ्रेंड्स, हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा Telegram का लिंक मिलेगा, वहाँ से आप हमारे ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। Thank you.